हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर हमारे पास, जिसका आज का टॉपिक है हमारा pH Numericals. आज हम किस तरह के pH न्यूमेरिकल सोल्व करने वाले हैं, इसमें हम लेकर जाएंगे आपको Strong Acid और स्ट्रॉन्ग बेस से हम किस तरह से pH निकाल सकते हैं ये हम पता करने वाले हैं कि आपको कोई Strong Acid का सोल्यूशन दे रखा है और एक जगह पे आपको स्ट्रॉन्ग बेस का सोल्यूशन दे रखा है। ध्यान से समझिए, Strong Acid और स्ट्रॉन्ग बेस वो होते हैं जो 100% डिसोसिएट हो जाते हैं, 100% ब्रेक हो जाते हैं, तो उनकी pH किस तरह से डिटरमाइन की जाएगी आज ये इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं हूं tarsem jatain और चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो लेक्चर। pH निकालने का फॉर्मूला ये था, आपको ध्यान में होना चाहिए। सबसे छोटा सा न्यूमेरिकल स्टार्ट करते हैं। आपके पास ten raise to power minus two molar HCl solution है, तो आपको pH बतानी है इसकी। क्या बतानी है बच्चे? pH. तो देखिए HCl, पहले तो ये पता करो कि ये Strong Acid है या नहीं। हाँ जी Strong Acid है। तो ये जब ब्रेक होगा तो क्या बनाएगा? H positive plus में Cl negative. तो हमेशा ध्यान रखिए, यदि Strong Acid है और उसके अंदर एक हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन, तो जितनी एसिड की कंसंट्रेशन होगी उतनी ही H plus ion की कंसंट्रेशन होगी। बस ये बात ध्यान से रखो। तो बताइए HCl की कंसंट्रेशन कितनी देर की आपको? 10 raise to power minus two, it means H plus ion की कंसंट्रेशन भी कितनी होगी? 10 की पावर माइनस टू होगी। लास्ट वीडियो लेक्चर में मैंने बताया था pH को सोल्व करने के लिए बस आपको H plus ion की कंसंट्रेशन चाहिए और वो हमने निकाल ली है। सर ऐसा क्यों है कि HCl की जितनी कंसंट्रेशन होगी उतनी H plus की क्यों होगी? क्योंकि HCl पूरी तरह से ब्रेक हो जाएगा। देखो इसका एक मोल टूटेगा तो इसके एक मोल बनेंगे, इसके दो मोल टूटेंगे तो इसके दो मोल बनेंगे, इसके इतनी मोलर टूटेंगे तो इसके इतने मोलर ही बन जाएंगे। अब आ जाते हैं pH पे। pH minus log of ten raise to power minus two, क्योंकि H plus की जगह कितना आ गया? 10 की पावर माइनस टू। इस माइनस टू को आगे ले जाएं तो माइनस माइनस हो जाएगी प्लस, और log 10, हमें पता है log 10 की वैल्यू होती है 1, तो pH आ जाएगी आपके पास 2। कितनी आ जाएगी बच्चे? pH 2। निकल गया है डायरेक्ट? हाँ जी सर बिल्कुल निकल गया। चलिए यहीं पर कर देता हूं मैं। यदि आपके पास ten raise to power minus three molar HCl solution होता तो आप इसकी pH कैसे पता करते? Let me know, सोचिए खुद से। अब सीधा याद हो गया, देखो एक H है और ये Strong Acid है, जितनी HCl की कंसंट्रेशन उतनी ही H plus की कंसंट्रेशन होगी। तो यहां पुट कर दीजिए pH is equal to minus log of ten raise to power minus three, minus minus हो जाएगा plus three log ten, log ten की वैल्यू होती है 1, तो pH आ गई बच्चे हमारे पास 3। क्या आ गई है? pH 3 आ गई। सर ये तो आसान हो गई है चीजें। चलिए आगे भाई, आपको दे रखा है ten raise to power minus four molar H N O three nitric acid. क्या दे रखा है? Nitric acid. तो बताइए pH, नाइट्रिक एसिड एक Strong Acid होता है, तो pH आ जाएगी हमारे पास माइनस लॉग ऑफ, और ये भी एक H plus देगा ना आपको, एक H plus, तो H प्लस आयन की कंसंट्रेशन आ गई टेन की पावर माइनस फोर, तो पुट कर दीजिए टेन की पावर माइनस फोर। क्लियर? हाँ जी सर, माइनस माइनस हो जाएगी plus four log ten, log ten की वैल्यू होती है वन, तो pH आ गई है फोर। कितनी आ गई है pH? फोर। क्लियर है? हाँ जी सर, बिल्कुल क्लियर हो रही है सर चीजें। ठीक है, आगे चलते हैं। आपके पास ten raise to power minus one molar H N O three है बच्चे, तो आपको क्या बतानी है, इसकी pH बतानी है। तो थोड़ा सा ट्रिकी बन जाते हैं हम, ट्रिक से कैसे निकाल सकते हैं। देखो यदि आपके पास मोनोबेसिक एसिड है बच्चे, मोनोबेसिक एसिड है या मोनोप्रोटिक एसिड है, मोनोप्रोटिक मतलब जो एक H प्लस देता है टूट कर, जो टूट के एक H प्लस देता है। देखो ये भी एक H प्लस देगा, ये भी एक H प्लस देगा, यहां पर भी एच एन ओ थ्री भी एक H प्लस देगा, सारे ही एक H प्लस देने हैं। और वो Strong Acid है, दूसरी कंडीशन है वो Strong Acid है, तो उसकी pH आप चुटकियों में निकाल सकते हो। जो टेन की पावर में लिखा हुआ उसको प्लस से मल्टीप्लाई कर, उस, उसको प्लस बना दो। देखो टेन की पावर में क्या लिखा है, माइनस टू, तो pH आ गई टू, कहां गई, ये आ गई pH आ गई टू। टेन की पावर में क्या लिख रखा है, माइनस थ्री, तो pH आ गई बच्चे थ्री। टेन की पावर में क्या लिख रखा है, माइनस फोर, तो pH आ गई बच्चे फोर। डायरेक्ट आ जाएगी बस, pH आपको फॉर्मूला अप्लाई करने की जरूरत ही नहीं है। बताइए यहाँ पर pH कितनी आएगी सर, वन आएगी। कितनी आ जाएगी, वन। अच्छी बात है भाई, चलिए आगे सोल्व करें। टेन की पावर माइनस टू मोलर, ठीक है, एच सी एल हो गया है, एच एन ओ थ्री है, तो बताइए pH कितनी आ जाएगी बच्चे, माइनस टू है तो सर दो आ जाएगी, pH दो आ जाएगी। लेकिन ध्यान रखेंगे ये पावर माइनस छह तक होगी तभी तक ये वैलिड है, यदि पावर माइनस सेवन में चली गई है तब ये ट्रिक वैलिड नहीं होगी। ठीक है, ten raise to power minus five molar आ गया तो pH आ जाएगी कितनी बच्चे, पांच। कितनी आ जाएगी pH, पांच। लेकिन आप यदि टेन की पावर माइनस सिक्स से ऊपर चले जाते हो, मतलब टेन की पावर माइनस सेवन एट नाइन, उस टाइम पे ये डायरेक्ट ट्रिक आप नहीं लगाएंगे। क्यों नहीं लगाएंगे, उसके लिए अलग तरह के Numericals होते हैं, वो हम किसी आगे वीडियो लेक्चर में सोल्व करने वाले हैं। अच्छी बात है, अभी निकाल लेंगे pH. हाँ जी सर बिल्कुल निकाल लेंगे। चलिए ये तो था कि आपके पास एसिडिक सोल्यूशन दे रखा है और उसकी pH आपको निकालनी है। अब यदि आपको बेसिक सोल्यूशन दे रखा है तो क्या करेंगे भाई, क्या करेंगे, तो देखें आपको दे रखा है ten raise to power minus one molar N A O H, तो बताइए इसकी pH क्या आएगी। आपको दे रखा है ten raise to power minus two molar K O H, तो बताइए इसकी pH क्या आएगी। आपको दे रखा है टेन की power minus three molar K O H, तो बताइए pH कितनी आएगी। आपको दे रखा है ten raise to power minus four molar N A O H, तो इसकी pH कितनी आएगी। आपको दे रखा है ten raise to power minus one molar K O H, तो बताइए इसकी pH कितनी आएगी। ये पांच है हमारे पास छोटे छोटे क्वेश्चंस, इन सब की हमें क्या डिटरमाइन करनी है, pH डिटरमाइन करनी है। तो what will be their pH, let us find out. देखते हैं। यदि आपको ध्यान हो, मैंने आपको बोला था कि pH निकालने के लिए H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन आपको चाहिए।
बट ये तो बेस है, तो बेस तो H प्लस आयन देगा नहीं, तो बेस क्या देगा आपको, OH माइनस आयन देगा। तो पहले आप pOH निकाल लो। pOH का फॉर्मूला क्या होता है, minus log of concentration of OH negative ions. और फिर आपको पता है कि pH प्लस में pOH का फॉर्मूला होता है 14 के इक्वल। ये किसके इक्वल होता है, 14 के इक्वल। तो पहले आप pOH निकाल लो, फिर 14 में से pOH माइनस कर देना, तो क्या आ जाएगी, pH आ जाएगी। क्लियर? हाँ जी सर, ये तो सही है। तो चलिए भाई इसकी pOH निकालते हैं। तो minus log of OH negative ion की कंसंट्रेशन आ जाएगी ten raise to power minus one, minus one आगे आएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो वन लॉग टेन हो जाएगा। लॉग टेन की वैल्यू होती है वन, तो pH आ गई वन। POH वन आई है बच्चे, ये क्या आई है, POH वन आई है। pH कितनी आ जाएगी, 14 में से वन माइनस कर दोगे तो 13, तो pH आ जाएगी यहां पर 13। क्लियर, निकल गई? हाँ जी सर, ये तो बहुत आसान है, निकल गई है भाई pH, आसानी से निकल गई है। आगे निकालते हैं, ठीक है। 10 की पावर माइनस टू मोलर KOH दे रखा है, pH निकालनी है आपको, ठीक है। तो पहले क्या निकालोगे आप, pOH। तो pOH को तो वही डायरेक्ट फॉर्मूला यूज हो जाएगा ना जो अभी भी पीछे पड़ा है। 10 की पावर माइनस टू है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगी, प्लस, तो pOH आ गई बच्चे इसकी टू, POH टू आई है ये, बट pH कितनी हो जाएगी, 14 minus two is equal to twelve, बारह हो जाएगी इसकी pH। क्लियर है? अभी तक जितने भी हमने एसिड या बेस के एग्जाम्पल लिए हैं वो वो एग्जाम्पल लिए हैं जिसके अंदर एसिड जो है वो एक H प्लस देता है टूटकर और जो बेस है वो एक OH माइनस देता है। अभी थोड़ी देर में हम वो भी पढ़ेंगे जो दो H प्लस देते हैं या दो OH माइनस देते हैं तो उनकी pH कैसे निकालेंगे, ठीक है। बताइए 10 की power minus three molar KOH, तो बताओ pOH क्या आएगी, खुद से सोल्व करिए पहले, डायरेक्ट करिए आप, इनडायरेक्ट करिए, कैसे भी करिए। तो pOH आएगा बच्चे यहाँ पर थ्री, क्लियर है। तो pH कितनी आ जाएगा हमारे पास, 14 माइनस थ्री कितना होता है बच्चे, 11, आंसर आ जाएगा pH का 11, ठीक है ना। ये डायरेक्ट तरीका से आ रहा, आप इस फॉर्मूले से अप्लाई करके निकाल सकते हो, अभी थोड़ी देर पहले भी पढ़ा था हमने। यहां बात करिए भाई, 10 की power minus four molar NaOH, तो बताइए pOH कितनी आएगी इसकी निकलकर 4, बट pH कितनी आएगी हमारे पास निकलकर यहां पर 10 आएगी। कितनी आ जाएगी pH 10। सीधा डायरेक्ट भी निकाल सकते हो pH, आप देखो 14 में से 1 घटा दो तो 13, 14 में से 2 घटा दो तो 12, 14 में से 3 घटा दो तो 11, 14 में से 4 घटा दो तो 10। <laughs> हलवा चीजें हो रही हैं डायरेक्ट, क्या हो रही हैं चीजें डायरेक्ट हो रही है, है ना। बताइए इसकी pH फिर भाई, तो इसका pH सीधा ही निकालेंगे, 14 में से 1 घटाओगे तो कितने आ जाएगी बच्चे, 13 आ जाएगी pH, कितनी आ जाएगी 13। तो इस तरह से जो एसिड की pH होती है वो 7 से कम होती है और जो बेस की pH होती है वो 7 से ज्यादा होती है। अभी तक जितने भी एग्जाम्पल कंसीडर किए वो मोनो बेसिक या मोनो एसिडिक बेस या फिर हमारे पास एसिड प्रेजेंट थे, मतलब जो एक H प्लस या एक OH माइनस देते हैं। क्या होगा यदि मैं डाई प्रोटिक एसिड की बात करूं, मींस जो दो H प्लस देते हैं तो उनकी pH किस तरह से हम डिटरमाइन कर पाएंगे, लेट अस सी।
तो चलिए स्टूडेंट्स बात करते हैं इन तीन क्वेश्चंस की। आपको दे रखा zero point zero zero one molar H two S O four, इसकी pH निकालनी है। तो ध्यान से देखिए भाई, आपको pH निकालने के लिए आपको क्या चाहिए, H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन, मतलब मोलैरिटी, मतलब मोलैरिटी चाहिए आपको। अब H2SO4 जब ब्रेक होता है तो दो H प्लस देगा, तो इसको मैं तोड़ दूं यहां पर, H2SO4 जब ब्रेक होगा तो टू H पॉजिटिव देगा और प्लस में आ देगा आपको SO4 टू नेगेटिव। ये क्लियर है चीजें, आपको क्लियर होनी चाहिए सारे पॉइंट। अब इसका मतलब यहां से क्या पता चल रहा है, देखो यहां से पता चल रहा है यदि H2SO4 एक है, एक, तो H प्लस कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे। मींस जितनी H2SO4 की कॉन्सेंट्रेशन है उससे दुगनी कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगी किसकी, H प्लस की। क्लियर है ना। अब यदि यहां पर बताइए दो होते तो यहां कितने हो जाते, चार। अब यहां पर हैं कितने, इतने, देखो इतने, इतनी वैल्यू क्या बोलते इसको, टेन की पावर माइनस थ्री बोलेंगे ना इसको। <clears throat> यदि टेन की power minus three molar H two S O four है तो बताइए H प्लस कितने हो जाएंगे, H प्लस हो जाएंगे सर दुगने, इससे दुगने, तो H प्लस की कंसंट्रेशन आ गई हमारे पास इतनी। तो ये किसकी कंसंट्रेशन आ गई बच्चे, H प्लस की। हमें क्या डिटरमाइन करना है, pH। तो चलिए pH के फॉर्मूले में ऊपर pH is equals to minus log of ये रख दीजिए आप टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री रख दीजिए। तो माइनस को मैं बाहर रखता हूं, log m इंटू एन का फॉर्मूला लग जाएगा। log m n होता है बच्चे log m plus log n। Clear है, यस और नो? अरे कर लोगे, ठीक है, ठीक है बच्चे। चलो अब हमें log टू की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी भाई। देखिए log टू की वैल्यू log टेबल से आपको जनरली मिलेगी, तो हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे कि किस तरह से log टेबल से log वैल्यूज आप निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप यहां पर रट्टा मारना पड़ेगा, या आप मोबाइल फोन लीजिए उसमें साइंटिफिक कैलकुलेटर ओपन करिए, log टू की वैल्यू निकालिए। log टू की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट तीस दस बच्चे। तो यहां log m की पावर n को सोल्व करो, माइनस थ्री चला जाएगा आगे, माइनस थ्री चला जाएगा आगे, और log टेन की वैल्यू होती है वन, तो यहां पर आ गई वैल्यू ये। तो माइनस माइनस थ्री में से जीरो पॉइंट तीस दस जाएगा तो बच्चे मेरे हिसाब से बचेगा टू पॉइंट सिक्स के आसपास या टू पॉइंट सिक्स नाइन के आसपास बचेगा। अंदाजा लगा रहा हूं भाई मैं, आंसर थोड़ा इधर उधर हो सकता है, ठीक है। बट यहां पर माइनस का साइन आएगा क्योंकि माइनस का अंक बड़ा है, तो माइनस माइनस हो जाएगी प्लस, तो टू पॉइंट सिक्स नाइन इसकी क्या आ जाएगी बच्चे, pH आ जाएगी। कितनी आ जाएगी pH, टू पॉइंट सिक्स नाइन। क्लियर है? हाँ जी सर ये क्लियर है हमें, ठीक। चलो फिर आगे निकालो भाई।
जीरो पॉइंट जीरो वन का मतलब है टेन की power minus two molar H two S O four दे रखा है आपको, आपको इसकी pH निकालनी है। तो पहले आपको H प्लस आयन की कंसंट्रेशन चाहिए होगी, बिल्कुल चाहिएगी सर। H प्लस आयन की कंसंट्रेशन क्योंकि ये H two S O four है तो दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना इसकी कंसंट्रेशन को, तो टू इंटू में टेन रेज टू पावर क्या आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा। तो let us determine the pH is equal to minus log of two into ten की पावर माइनस टू। इस माइनस को बाहर देने रहने देता हूं मैं, log m into n का फॉर्मूला लग जाएगा, तो log m प्लस log क्या हो जाएगा, n हो जाएगा, ठीक है। log टू की वैल्यू अगेन जीरो पॉइंट कितनी आ गई है, तीस दस, इसकी वैल्यू आ जाएगी, आपको ध्यान हो तो माइनस टू आ जाएगी बच्चे। तो यहाँ अंदर बच जाएगा माइनस का वन पॉइंट सिक्स नाइन के आसपास, आप सोल्व कर लेंगे इसको, बचेगा नहीं बचेगा इतना, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू आ जाएगी प्लस के one point six nine, pH आ जाएगी भाई वन पॉइंट सिक्स नाइन। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर हो रही है सर चीजें, ठीक है। नेक्स्ट Numericals देखिए भाई किस तरह से सोल्व होने वाला है। तो चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो कितना क्या आएगा हमारे पास, देखिए एच थ्री पी ओ फोर कितनी H प्लस देगा आपको, तीन H प्लस देगा बच्चे, तीन H प्लस, ठीक है। हम इसको Strong Acid एज्यूम कर रहे हैं यहाँ पर। तो बताइए H plus H three P O four की कंसंट्रेशन कितनी है बच्चे यहाँ पर, टेन की पावर माइनस वन। तो H प्लस आयन की कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी बताइए, इससे तीन गुनी हो जाएगी क्योंकि ये तीन H प्लस छोड़ेगा ना, तीन गुनी, तो थ्री इंटू में टेन की पावर कितनी आ गई बच्चे, माइनस वन आ गई है, ठीक है। तो pH वाले फॉर्मूले लेके आए तो pH हो जाएगी हमारे पास minus log of three into ten raise to power minus one. आप इसको डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हो, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस वन का मतलब है तीन बटा दस, मतलब जीरो पॉइंट तीन, मतलब जीरो पॉइंट तीन। आप सीधा लॉग जीरो पॉइंट तीन की वैल्यू भी निकाल सकते हो, कुछ कैसे करिए आप कर सकते हैं आंसर डायरेक्ट। तो यहाँ माइनस बाहर ले लेता हूं मैं, लॉग थ्री हो जाएगा बच्चे, प्लस में हो जाएगा लॉग ऑफ टेन की पावर माइनस वन। तो let us solve minus of log three की वैल्यू होती है बच्चे जीरो पॉइंट फोर सेवन सेवन, यहाँ वैल्यू हो जाएगी माइनस के वन, ठीक है। तो यहाँ पर बच जाएगा अंदर बच्चे माइनस का जीरो पॉइंट लगभग सिक्स मान रहा हूं मैं इसको, बच जाएगा। तो pH आ जाएगी बच्चे जीरो पॉइंट सिक्स, कितनी आ जाएगी pH जीरो पॉइंट सिक्स। तो इस तरह से आप यदि आपको कोई Strong Acid दे रखा है और वो डाई प्रोटिक है या ट्राई प्रोटिक है, मतलब वो दो H प्लस या तीन H प्लस आपको दे रहा है, तो वहां पर H प्लस आयन की कंसंट्रेशन निकालने के लिए आपको उसके N फैक्टर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे यहाँ इसका N फैक्टर कितना है दो, इसका N फैक्टर दो है, इसका N फैक्टर कितना है तीन, और आप आसानी से क्या डिटरमाइन कर पाएंगे pH। तो लेट अस फाइंड आउट कि यदि आपको इसी तरह के बेस दे रखे हैं, मतलब जो दो से ज्यादा OH नेगेटिव या तीन OH नेगेटिव देते हैं, तो उनकी pH निकालने का क्या फंडा रहेगा हमारे पास। तो चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं इन दो Numericals को ही pH हम किस तरह से डिटरमाइन कर पाएंगे। लेट्स सी।
देखो भाई, क्योंकि ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है और इसमें दो H O H negative present है, तो जब ये ब्रेक होगा C A O H twice, तो it will dissociate to give C A two positive ion and two O H negative ions. As you can see, the concentration of OH negative ions is twice the concentration of calcium hydroxide ions. इसके सामने कितना लिखा गया है एक, इसके सामने कितना लिखा गया है दो। इसका मतलब यदि एक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ब्रेक होगा तो दो OH नेगेटिव आपको मिलेंगे। लेकिन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है कितना, टेन की पावर माइनस टू है, तो इसका मतलब OH नेगेटिव कितने हो जाएंगे, two into ten raise to power minus two. लेकिन ये तो कंसंट्रेशन बच्चे किसकी आई है, OH नेगेटिव को आई है, और हमें निकालनी क्या है, pH। तो यदि आपके पास OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन है और आपसे pH पूछ रहे तो आप पहले pOH निकाल लीजिए। तो क्या निकलेगी हमसे पहले pOH, that is minus log of concentration of OH negative ion, that is two into ten raise to power minus two, that is minus बाहर रख दूं मैं, log m हो जाएगा, प्लस हो जाएगा मेरे पास log n। तो log टू की वैल्यू अभी अभी निकाली जीरो पॉइंट तीस दस हो जाएगी हमारे पास, और यहां आ जाएगा बच्चे आपके पास माइनस ऑफ टू, कितना आ जाएगा माइनस ऑफ टू। यदि मैं इसको अप्रोक्सीमेशन में निकालूं तो माइनस ऑफ one point six nine होगा। I hope so ऐसा आएगा भाई, कुछ और भी हो सकता है आंसर, ठीक है। माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो प्लस वन पॉइंट सिक्स नाइन, ये क्या आई है बच्चे, पी ओ एच आई है, पी ओ एच। बट आपको डिटरमाइन क्या करनी है, pH। तो pH निकालने के आपको कितने में से माइनस करने पड़ेगा इसको, 14 में से, तो 14 माइनस वन पॉइंट सिक्स नाइन, तो यहां पर आ जाएगी pH आपकी लगभग 12 पॉइंट समथिंग, ठीक है। तो ये आ जाएगी pH। क्लियर है, अच्छे से क्लियर हो रहा है ना? हाँ जी। चलिए zero point zero zero two molar calcium hydroxide है, तो यदि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड zero point zero zero two molar है तो it means OH negative ion की कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी इसकी ट्वाइस, इसकी ट्वाइस, तो zero point zero zero four हो जाएगी, है ना। दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो zero point zero zero four का मतलब four into ten raise to power minus three, क्या हो जाएगी, four into ten raise to power minus three हो जाएगी, ठीक है बच्चे। तो यहां पर आ गई हमारे पास OH नेगेटिव आयन की कॉन्सेंट्रेशन। तो भाई आप डायरेक्ट POH निकाल लेंगे तो आप इसको आगे सोल्व कर लेंगे, मैं आगे सोल्व करने वाला नहीं हूं। तो POH निकालकर pH के लिए आप 14 में से POH को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो चलिए आगे प्रोसीड करते हैं। क्या होगा यदि किसी क्वेश्चन में आपको नॉर्मेलिटी दे रखी है तो क्या होगा। तो चलिए स्टूडेंट्स ये दो न्यूमेरिकल और सोल्व करते हैं। क्या दे रखा आपको, दे रखा zero point zero zero one normal HCl, मतलब नॉर्मेलिटी दे रखी है। यहां पर है zero point zero zero one normal H two S O four, दोनों में नॉर्मेलिटी दे रखी है, pH निकालनी है।
जो pH निकालने के लिए आप कॉन्सेंट्रेशन निकालते हो H प्लस आयन की, वो मोलैरिटी होती है, बट यहां पर क्या दे रखी है आपको, नॉर्मेलिटी। तो भैया आपको ध्यान होना चाहिए जो नॉर्मेलिटी होती है वो होती है एन फैक्टर इनटू में मोलैरिटी। अब ये एन फैक्टर क्या है, कोई एच एसिड कितनी H प्लस देगा आपको, वो उसका एन फैक्टर है। ये कितनी H प्लस देगा, एक, ये कितनी H प्लस देगा, दो, तो इसका एन फैक्टर कितना आ गया, दो। तो इट मींस मोलैरिटी निकालने के लिए आपको नॉर्मेलिटी को एन फैक्टर से डिवाइड करना पड़ेगा। तो चलिए यहां पर मोलैरिटी निकालते हैं। तो नॉर्मेलिटी कितनी दे रखी है, zero point zero zero one divide by N factor कितना आएगा इसका, वन। तो मोलैरिटी कितनी आ गई है, zero point zero zero one. तो इट मींस HCl की जो कॉन्सेंट्रेशन है हमारे पास वो कितनी आ गई है, zero point zero zero one आ गई। इसमें तो कोई डाउट नहीं आपको। तो यहां से ये कंफर्म हो गया है जिस एसिड या जिस बेस का एन फैक्टर वन होता है, वन, उसकी नॉर्मेलिटी किसके इक्वल आती है बच्चे, मोलैरिटी के इक्वल, यदि एन फैक्टर की वैल्यू है वन। तो यहां सोचना ही नहीं था आपको, normality is equal to molarity. But यहां, यहां यदि मैं मोलैरिटी निकालूं तो क्या आएगा, number of sorry normality that is zero point zero zero one divide by N factor, H two S O four कितनी एच प्लस देगा, दो, तो दो से डिवाइड कर दो इसको, तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो कितना हो जाएगा भाई, सोचिए जीरो फाइव हो जाएगा, मींस फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर हो जाएगा। मैथमेटिकल कैलकुलेशंस में कोई मिस्टेक हो सकती है तो उसको आप नेग्लेक्ट करेंगे, आगे बढ़ेंगे, ठीक है, अच्छी बात। तो चलिए इसकी pH निकालते हैं। pH अब तो ये आसान हो गया, ये हो गया है टेन की power minus three molar, ten raise to power minus three molar, तो minus log of ten raise to power minus three, तो pH इसकी तो आ गई डायरेक्ट थ्री। कितनी आ गई है pH यहां पर, डायरेक्ट थ्री आ गई है। बट यहां पर H two S O four की कंसंट्रेशन कितनी आई है, इतनी। ये H two S O four की कंसंट्रेशन है, याद रखना आप लोग, H two S O four की। But H two S O four जब आगे ब्रेक होता है तो कितने H प्लस देता है बच्चे आपको, two H plus, two H plus. तो इसका मतलब जितनी H two S O four की कंसंट्रेशन होगी उससे डबल किसकी कंसंट्रेशन होगी, H प्लस की। तो यहां से H प्लस आयन की कंसंट्रेशन कितनी आ जाएगी, two into five into ten raise to power minus four आ जाएगी। तो फाइव टू से कितना हो जाएगा, ten into ten raise to power minus four, तो it means ten raise to power minus three हो जाएगी। क्लियर? तो H प्लस आयन की कंसंट्रेशन आ गई है ten raise to power minus three, तो pH तो डायरेक्ट निकाल दो ना अब, तो कितनी आ गई हमारे पास, थ्री आ गई है। कितनी आ गई है, थ्री। तो इस तरह से भी आप क्या निकाल सकते हो, pH। चलिए कुछ और Numericals की तरफ प्रोसीड करते हैं और वाइंड अप करते हैं अपने वीडियो लेक्चर को।
तो चलिए स्टूडेंट्स इस Numericals को सोल्व करने की कोशिश करते हैं। इतने ग्राम H two S O four हजार एम एल सोल्यूशन में घोला गया, इसकी pH निकालनी है। तो फिर से मैं बता रहा हूं, pH निकालने के लिए आपको H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन चाहिए, और H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन तब निकलेगी जब आप H टू एस ओ फोर की कंसंट्रेशन निकाल पाओगे, क्योंकि यहां पर H प्लस आयन की जो कॉन्सेंट्रेशन होगी वो होगी दो गुनी किसकी, H two S O four की कंसंट्रेशन से, क्योंकि ये दो H प्लस देगा ब्रेक होकर। H टू एस ओ फोर की कंसंट्रेशन का मतलब हमें H टू एस ओ फोर की मोलैरिटी चाहिए, और मोलैरिटी होती है बच्चे number of moles divide by volume, वो भी किसमें, इन लीटर्स, यस और नो? हाँ जी, वो भी किसके, मोल सोल्यूट के। क्लियर है? ठीक है। तो नंबर ऑफ मोल्स यदि आपको ध्यान हो वो होते थे given mass divide by molar mass. तो बताइए एच टू एस ओ फोर का कितना मास दे रखा आपको, जीरो पॉइंट जीरो फोर नाइन। इसका मोलर मास होता है बच्चे 98 gram divide by volume of solution. हजार एम एल सोल्यूशन है ना, लेकिन लीटर में चाहिए तो हजार एम एल में एक लीटर होता है, तो डिवाइड बाय आ गया एक लीटर, ठीक है, सीधा आ गया। तो इसको सोल्व करें तो फोर नाइन डिवाइड बाय अट्ठानवे और इनटू में हो जाएगा बच्चे टेन की पावर माइनस थ्री। जहां तक मैं करेक्ट हूं मेरे को लग रहा है कि ये सही है, ठीक है। तो ये कट के आ गया बच्चे हमारे पास one by two into ten की पावर माइनस थ्री, और I can write it like ten raise to power minus three divide by two. ये क्या आया है बच्चे, एच टू एस ओ फोर की कंसंट्रेशन आई है। किसकी कंसंट्रेशन आई है, एच टू एस ओ फोर की। बट हमें किसकी कंसंट्रेशन चाहिए, एच प्लस की। तो एच प्लस की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, इससे दुगनी, तो दो into ten raise to power minus three divide by two, तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो एच प्लस आयन की कंसंट्रेशन आ गई हमारे पास ten raise to power minus three. तो बताइए pH कितनी आ जाएगी इस सोल्यूशन की, तीन आ जाएगी। कितनी आ जाएगी pH इस सोल्यूशन की, तीन। क्लियर है? यदि ऐसे क्वेश्चन आते तो किस तरह से आप टैकल करेंगे, ठीक है। चलिए देख लेते हैं यदि कोई बेस डाल रखा है तो कैसे करेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन की pH निकालते हैं। टू ग्राम कास्टिक सोडा पर लीटर, मतलब एक लीटर में डाल रखा है सोल्यूशन में, उसकी pH निकालनी है। कास्टिक सोडा आपको ध्यान होना चाहिए बच्चे, होता है NaOH, ठीक है। तो यदि ये बेस है तो पहले आप क्या निकालेंगे, OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन निकालेंगे, फिर आप निकालेंगे pOH, और फिर pH निकालने के लिए आप उसको 14 में से क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है। तो पहले तो NaOH की हमें कंसंट्रेशन निकालनी पड़ेगी सबसे पहले तो ये, मतलब मोलैरिटी। मोलैरिटी क्या होती है, number of moles. Number of moles क्या होते हैं, given mass divide by molar mass. Given mass कितना है, दो। मोलर मास NaOH का होता है बच्चे तेईस और सोलह उनतालीस और एक चालीस, ठीक है।
डिवाइड बाय पर लीटर दे रखा तो इसका मतलब एक लीटर आ जाएगा। तो इसका आंसर आ गया हमारे पास वन बाई ट्वेंटी। क्लियर है ना, two by forty equal to one by twenty. ये आ गई मोलैरिटी, क्या आ गई बच्चे, ये मोलैरिटी, ठीक है। तो OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन भी कितनी हो जाएगी, इतनी ही हो जाएगी या नहीं हो जाएगी, सोचो। एक ओ NaOH एक OH नेगेटिव देगा, जब NaOH की कंसंट्रेशन इतनी है तो आपके पास भी OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन भी तो इतनी होगी। तो मैं इसको लिख सकता हूं कि 0.5 point five into ten raise to power minus one. Yes yes yes, सोचिए, इसको किया मैंने one by two into one by ten, one by ten मतलब टेन की power minus one, one by two equal to zero point five, zero point five, और I can write it like five into में ten raise to power minus two, ऐसे लिख सकते हैं सर, लिख सकते हैं। अब आगे तो आप pH के फॉर्म, पीओएच के फॉर्मूले में लेके जाइए इसको, माइनस लॉग ऑफ पांच into ten raise to power minus five, और आगे आप सोल्व कर लेंगे भाई, क्या कर लेंगे इसको आगे सोल्व कर लेंगे, ठीक है। अच्छी बात है, अच्छी बात। तो ठीक है स्टूडेंट्स, आप इस तरह से पीओएच निकालकर क्या फाइंड आउट कर लेंगे यहाँ पर, pH that is 14 minus pOH। तो ये था आज का वीडियो लेक्चर जिसमें आज हमने डिस्कस किया Strong Acid और स्ट्रॉन्ग बेस की pH आप किस किस तरह से निकाल सकते हैं और किस किस टाइप के Numericals आपसे पूछे जा सकते हैं इससे रिलेटेड। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया है। तो भाई अगले वीडियो लेक्चर में हम लेकर आएंगे pH के अगेन Numericals और किसी और तरीके से Numericals निकालना, जैसे बहुत डाइल्यूट सोल्यूशन है तो उसकी pH कैसे निकालेंगे, दो सॉल्यूशंस को मिक्स करने से उस मिक्सचर की pH कैसे फाइंड आउट करी जाएगी हमारे पास, जो वीकली आयनाइज्ड एसिड या बेस है, मतलब जो पूरी तरह से 100% डिसोसिएट नहीं करते तो उनकी pH कैसे निकाली जाएगी। तो बने रहें मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।